एक समय था कि आईना नहीं था, आईने रूप जैसी कोई चीज़ नहीं थी, तो लोग अपने आप को उस तरीके से नहीं देख पाते थे जिस तरीके से आज देख पाते हैं। या तो पानी में लोग अपनी परछाई देखते थे, पर पानी की परछाई तो आप जानते हैं कि कभी इधर उधर पानी हिल रहा है तो वो ठीक ढंग से दिखाई नहीं देगी। कोई चमकीली चीज़, पर चमकीली चीज़ होने के लिए पैसा होना ज़रूरी था, अमीरों को ही उपलब्ध थी, गरीबों को ज़्यादा उपलब्ध नहीं थी। अर्थात लोग अपने चेहरे को नहीं जानते थे, नहीं पहचान पाते थे। और जब आईना आया तो अब तो सब लोग देखते हैं, अगर अपनी फोटो देखेंगे तो कहेंगे ये तो मेरी फोटो है। अब कैसे आपको मालूम? क्योंकि आप जानते हैं कि आपका चेहरा कैसे दिखता है। ठीक इसी प्रकार से जब मनुष्य अपनी प्रकृति को समझता है तो उसको समझ में आता है कि शांति मेरे से दूर नहीं, मैं शांति से दूर नहीं हूं, शांति मेरे से दूर नहीं है। और मेरी प्रकृति में अशांति भी है, मेरी प्रकृति में लड़ना भी है, क्योंकि लड़ाई जो चीज़ है वो बाहर से नहीं आती, वो मनुष्य के अंदर से ही आती है, और शांति भी मनुष्य के अंदर से आती है। जब दोनों चीज़ों को पहचानने लगता है तो वो जानता है कि अच्छा क्या है और बुरा क्या है। और जब तक वो अपने आप को नहीं जानेगा और वो समझने की कोशिश करेगा कि अच्छा क्या है बुरा क्या है, वो जो कुत्ता अपनी दुम को फिरता, जो चेस करता रहता है, फिरता रहता है, फिरता रहता है, उसकी हालत मनुष्य की ऐसी हो जाएगी। और होगा क्या? शांति दूर हो जाएगी। जब मनुष्य जानता ही नहीं है कि ये अशांति का कारण भी मैं ही हूं और शांति का कारण भी मैं ही हूं, तो वो दूसरों की तरफ देखेगा, लीडरों की तरफ देखेगा, और लीडर तो कर नहीं सकते। अब करेंगे कैसे जब स्रोत उसका मनुष्य है, जब मनुष्य नहीं बदलने के लिए तैयार है, जब मनुष्य अपने आप को पहचानने के लिए तैयार नहीं है, तो लीडर क्या करेगा? चटनी किस चीज़ की बनाएगा? क्या करेगा? मतलब क्या सोल्यूशन देगा किसी को? सोल्यूशन हमेशा एक ही रहा है, अपने आप को जानो, अपने आप को पहचानो। जब तक जानोगे नहीं, जब तक पहचानोगे नहीं, ये बात समझ में नहीं आएगी कि शांति आपसे दूर नहीं है। और उस दिन होगा क्या? उस दिन होगा क्या? उस दिन क्या बदल जाएगा ऐसा? अगर ये भी मान के चलें कि चलिए एक दिन ऐसा आया कि सब अपने आप को जानते हैं, उस दिन बदलेगा क्या? पर बदलना किस चीज को है? किस चीज की वजह से, बाहरी चीज की वजह से हमारे मन में अशांति होती है? ये तो अंदर ही की बात है। तो इस दुनिया को बदलने की जरूरत नहीं है। इसका यह मतलब नहीं है कि सेल फोन गायब हो जाएंगे ना, बाहर किसी चीज को बदलने की जरूरत नहीं।